आज हम लोग Bihar Board के द्वारा इंटरनेट पर जारी किए गए Bihar Board के मॉडल पेपर में से हिंदी के मॉडल पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे। और हिंदी के मॉडल पेपर में जितने सारे भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं उसका विस्तार से हम आपको सॉल्यूशन बताएंगे, समझा करके बताएंगे। तो यदि आप लोग अभी तक हिंदी के मॉडल पेपर का सॉल्यूशन नहीं जाने हैं, नहीं देखे हैं, तो इसके लिए आप सभी स्टूडेंट इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले हम आपको बता दें कि यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हर एक सब्जेक्ट का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो चलिए सबसे पहले नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। हम आपको सोशल साइंस और साइंस दोनों का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन हम आपको करवा दिए हैं। और साइंस और सोशल साइंस में 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन हिंदी में कुल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम लोग यहाँ पर 100 क्वेश्चन का आंसर देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले नंबर क्वेश्चन से हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the rise and fall of the Hindu women किसकी रचना है। तो पहला का सही जवाब हो जाएगा भीमराव अंबेडकर की। पहला का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सेन साहब की नई मोटरसाइकिल किस रंग की है। तो दूसरा का सही जवाब हो जाएगा काले रंग की। दूसरा का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, लेकिन इसके पहले हम आपको बता दें कि यदि आप लोग इसका लिखित उत्तर पाना चाहते हैं या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का बेहतरीन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर में जाकर, गूगल में जाकर के सर्च कर लीजिए board Mantra dot in. Board Mantra dot in आप लोग ध्यान से इसे सर्च करिएगा। तो बोर्ड मंत्रा डॉट इन जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे, इसके बाद आपके सामने हर एक सब्जेक्ट का मॉडल पेपर खुल करके आ जाएगा, जहां से आप लोग Download भी कर सकते हैं। और यहां पर हर एक सब्जेक्ट के सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस भी आप लोग कर सकते हैं, टेस्ट भी दे सकते हैं। तो बेहतरीन वेबसाइट है, एक बार जरूर अपने मोबाइल में सर्च करें बोर्ड मंत्रा डॉट इन और यहां से आकर के आप लोग अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं और बेहतरीन नंबर ला सकते हैं। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मैक्स मूलर की दृष्टि में सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण देश कौन सा है। तो तीसरा का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन भारत। ध्यान रखिएगा, हम आपको बताए थे कि सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण देश कौन है, भारत है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है, वह पशुत्व का घोतक है। और अपने को संयत रखना, दूसरे के मनोभावों का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। खाली स्थान यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है, यानी कि यहाँ पर जो दो लाइन लिखा हुआ है यह किस लाइन से लिया गया है। तो चौथा का सही जवाब हो जाएगा यह लिया गया है नाखून क्यों बढ़ते हैं। तो चौथा का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, मेंडलीफ किसकी रचना है। मेंडलीफ किसकी रचना है। तो पांच का सही जवाब हो जाएगा गुणाकर मूले की। पांचवा का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
चलिए छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि देवगिरी के यादव शासकों के लेख किस लिपि में है? तो छह का सही जवाब हो जाएगा नंदी नागरी लिपि में है। छठा का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन, लेखक अमरकांत को किस लेखन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? तो सातवां का सही जवाब हो जाएगा कि कथा लेखन के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। सात का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन, बहादुर कैसा लड़का था? तो आठ का सही जवाब हो जाएगा कि बहादुर हंसमुख और मेहनती लड़का था। आठवां का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो महत्व ऐतिहासिक भौतिकवाद के लिए इतिहास का है वही आलोचना के लिए साहित्य की परंपरा का है। खाली स्थान यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? यानी कि यहाँ पर जो लाइन लिखा हुआ है यह किस पाठ से लिया गया है? तो नौ का सही जवाब हो जाएगा परंपरा का मूल्यांकन चैप्टर से लिया गया है। नौ का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। जितने सारे भी हम आपको क्वेश्चन का आंसर बता रहे हैं इसका सही सही जवाब बता रहे हैं, इसमें एक भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं है। तो इसलिए आप लोग विश्वास के साथ इस चैनल के साथ बने रहिएगा। और बाकी कल हम आपको अंग्रेजी और गणित दोनों का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन हम आपको दे देंगे। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन, कौन आमलेट नहीं खाता था? तो दस का सही जवाब हो जाएगा कि पंडित बिरजू महाराज आमलेट नहीं खाता था। दस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, अशोक वाजपेयी के पिता का क्या नाम था? तो ग्यारह का सही जवाब हो जाएगा परमानंद वाजपेयी। ग्यारह का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन, बिलनब्य क्या है? बिलनब्य, तो ध्यान रखिएगा बिलनब्य फ्रांस का एक छोटा सा गांव है, तो बारह का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन, लेखक को गीले कपड़ों में देखकर कौन नाराज हुई? तो तेरह का सही जवाब हो जाएगा दीदी नाराज हुई। तेरह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए फटाफट से हम लोग हर एक प्रश्न का उत्तर देखेंगे क्योंकि सौ प्रश्न देखना है, इसलिए थोड़ा हम लोग जल्दी करेंगे। लेकिन आप लोग कमेंट में इसका जवाब बताते चलिएगा ताकि आप लोगों को भी पता चल जाए कि हमारी तैयारी कैसी चल रही है, क्योंकि जितने सारे भी क्वेश्चन यहाँ पर मॉडल पेपर में दिए गए हैं सेम टू सेम इसी तरह के क्वेश्चन आपके परीक्षा में भी पूछे जाएंगे। लेवल यही होगा, न ज़्यादा हार्ड होगा न ज़्यादा लो होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लेखक यतीन्द्र मिश्र का जन्म कब हुआ था? बताइए जल्दी से, यतीन्द्र मिश्र का जन्म कब हुआ था? तो चौदह का सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, जीवन के आरंभिक दिनों में बिस्मिल्लाह खां को संगीत के प्रति आसक्ति कैसे हुई? तो पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा कि रसुलन बाई और बतुलन बाई के संगीत से ही उन्हें संगीत के प्रति आसक्ति हुई। तो पंद्रह का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि काशी किसकी पाठशाला है? तो सोलह का सही जवाब हो जाएगा कि काशी संस्कृति की पाठशाला है। तो सोलह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो सत्रह का सही जवाब हो जाएगा अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। तो सत्रह का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
चलिए 18 नंबर क्वेश्चन, गांधी जी को महात्मा किसने कहा? तो 18 का सही जवाब हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। आप सभी लोग जानते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर ने ही महात्मा जी को सबसे पहले महात्मा कहा था। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसका विवादास्पद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किया जाने वाला था? तो 19 का सही जवाब हो जाएगा कि पीटर ब्रुक का। ध्यान रखिएगा, पीटर ब्रुक का विवादास्पद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किया जाने वाला था। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन, बिरजू महाराज सबसे बड़ा एग्जामिनर या जज किसे समझते थे? जल्दी से बताइए। बीसवां नंबर क्वेश्चन, बिरजू महाराज सबसे बड़ा एग्जामिनर और जज किसे समझते थे? तो 20 का सही जवाब हो जाएगा अपनी अम्मा को, यानी अपनी माता जी को बिरजू महाराज सबसे बड़ा एग्जामिनर या जज समझते थे। चलिए इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन, द का उच्चारण स्थान क्या है? तो 21 का सही जवाब हो जाएगा कि द का उच्चारण स्थान दंत है। 21 का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निश्चल शब्द का संधि विच्छेद क्या है? निश्चल का संधि विच्छेद, तो 22 का सही जवाब हो जाएगा निह जोड़ छल निश्चल होता है। 22 का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर स्मरण नहीं बल्कि स्मरण होना चाहिए, मैथिली अनाधिकार होना चाहिए और वाहिनी होना चाहिए। तो हमारे ख्याल से तो बी नंबर मैथिली लग रहा है सही, लेकिन मैथिली भी मैं था हर्षिकार होता है, लेकिन मैथिली भी यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर चारों शब्द गलत दे दिए गए हैं। अगर इसमें से कोई सही आंसर होगा तो अगर यहाँ पर स्मरण रहता तो यह सही जवाब हो जाता, यहाँ पर अनाधिकार रहता तो यह सही जवाब हो जाता। तो चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन को आप लोग छोड़ ही दीजिए, क्योंकि यहाँ पर चारों जो शब्द है वह हमें अशुद्ध लग रहे हैं। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, मई शब्द कौन संज्ञा है? चौबीस नंबर क्वेश्चन, मई शब्द कौन संज्ञा है? तो चौबीस नंबर क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, मई शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है। चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन, अपराध शब्द कौन लिंग है? तो पच्चीस का सही जवाब हो जाएगा पुल्लिंग है। ध्यान रखिएगा, अपराध पुल्लिंग शब्द है। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कर्पूर शब्द है, तद्भव है कि देशज है कि तत्सम है कि विदेशज है? तो 26 का सही जवाब हो जाएगा तत्सम है। ध्यान रखिएगा, जो कर्पूर शब्द है यह तत्सम शब्द है। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन, श्याम शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो श्याम शब्द का स्त्रीलिंग होता है, ध्यान रखिएगा श्यामा। 27 का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन, डाल पर चिड़िया गाती है यह किस कारक का उदाहरण है? तो 28 का सही जवाब हो जाएगा अधिकरण कारक। ध्यान रखिएगा 28 का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यह कलम किसकी है, यह किस विशेषण का उदाहरण है? ध्यान रखिएगा, यह कलम किसकी है, यह किस विशेषण का उदाहरण है? तो 29 का सही जवाब हो जाएगा सर्वनामिक विशेषण। 29 का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
अब चलिए तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मैंने खाना खा लिया है, यह किस काल का उदाहरण है? तो कह रहा है कि खा लिया है यानी कि पहले वह खा चुका है, तो यह भूतकाल में चला जाएगा, यानी कि जब वह बोल रहा है कि मैंने खाना खा लिया है उसके पहले ही वह खाना खा चुका है, तो इसलिए यह भूतकाल में चला जाएगा। तो तीस का बी नंबर ऑप्शन। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पुष्प शब्द है, पुष्प शब्द क्या है? तो ध्यान रखिएगा इकतीस का सही जवाब हो जाएगा कि पुष्प एक तत्सम शब्द है। इकतीस का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसे शब्द जो यौगिक तो होते हैं पर अर्थ के विचार से अपने सामान्य अर्थ को छोड़ किसी परंपरा से विशेष अर्थ के परिचायक हैं, वह क्या कहलाते हैं? तो बत्तीस का सही जवाब हो जाएगा योग रूढ़ कहलाते हैं। बत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पराजय शब्द में कौन सा उपसर्ग है? ध्यान रखिएगा कह रहा है कि पराजय शब्द में कौन सा उपसर्ग है, तो तैंतीस का सही जवाब हो जाएगा कि परा उपसर्ग है। ध्यान रखिएगा तैंतीस का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि त्यागी शब्द में कौन प्रत्यय है? तो चौंतीस का सही जवाब हो जाएगा कि ई प्रत्यय है। ध्यान रखिएगा चौंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, चाचा शब्द का विशेषण क्या होगा? तो पैंतीस का सही जवाब हो जाएगा चाचा शब्द का विशेषण चचेरा होता है। ध्यान रखिएगा पैंतीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, शूल पानी शब्द कौन समास है? शूल पानी, तो ध्यान रखिएगा शूल पानी बहुव्रीहि समास है। छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? यहाँ पर चार वाक्य दिया गया है और आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से शुद्ध वाक्य कौन है। तो सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा राम ने पुस्तक खरीदी, यह शुद्ध वाक्य है। सैंतीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है। यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण कौन है? तो अड़तीस का सही जवाब हो जाएगा दूध द्रव्यवाचक संज्ञा है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, उसने अपने भाई का घर खरीदा, यह किस वाक्य का उदाहरण है? उसने अपने भाई का घर खरीदा, तो उनचालीस का सही जवाब हो जाएगा यह सरल वाक्य है। उनचालीस का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सजीव शब्द का विलोम क्या होगा? तो सजीव का विलोम यानी कि सजीव का उल्टा निर्जीव होता है, तो चालीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, जपू जी किसकी रचना है? तो इकतालीस का सही जवाब हो जाएगा जपू जी गुरु नानक की रचना है। इकतालीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब उसके बाद बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जरा मुकुट तन भस्म लगाई वसन छोड़ी तन नगन भया, किस कविता की पंक्ति है? तो बयालीस का सही जवाब हो जाएगा राम नाम बिनु बिरथे जग जन्मा। बयालीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
उसके बाद तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि रसखान रचित प्रेम वाटिका किस प्रकार की रचनाएं हैं? तो तैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा कि प्रेम निरूपण संबंधी है। तैंतालीस का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद चौवालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किनका सवैया और धनाक्षरी अत्यंत प्रसिद्ध है। अब उसके बाद चौवालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किसका सवैया और धनाक्षरी अत्यंत प्रसिद्ध है? तो चौवालीस का सही जवाब हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, घनानंद का सवैया और धनाक्षरी अत्यंत प्रसिद्ध है। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, रसिक समाज की स्थापना किसने की? तो पैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा रसिक समाज की स्थापना प्रेमघन ने की, तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। पैंतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन, बीना किसकी रचना है? तो छियालीस का सही जवाब हो जाएगा कि बीना अनामिका की रचना है। छियालीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? तो सैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था तेईस सितंबर 1908 ईस्वी को। सैंतालीस का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अपने सामने शीर्षक काव्य संग्रह किस रचना की है? तो अपने सामने ध्यान रखिएगा, अपने सामने जो शीर्षक काव्य संग्रह है यह किस रचना की है? तो अड़तालीस का सही जवाब हो जाएगा कुंवर नारायण की है। ध्यान रखिएगा, अपने सामने कुंवर नारायण के द्वारा लिखा गया है। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन, बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ मिलता था? तो उनचास का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, घर के दरवाजे पर। ध्यान रखिएगा, बूढ़ा चौकीदार वृक्ष घर के दरवाजे पर मिलता था। चलिए पचासवां नंबर क्वेश्चन, तुर्की के महाकवि नाजिम हिकमत की कविताओं का अनुवाद बीरेन डंगवाल ने किस रूप में किया? तो पचास का सही जवाब हो जाएगा पहल पुस्तिका के रूप में किया। पचास का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पचास क्वेश्चन और शेष बच गए हैं, इसे भी हम लोग बारी बारी से देख लेंगे। तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि रेनर मारिया रिल्के की माता का क्या नाम था? तो इक्यावन का सही जवाब हो जाएगा D number option Sophia. Rainer Maria Rilke की माता का नाम सोफिया था। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किनकी आरंभिक काव्य प्रकृति और सौंदर्य के संवेदनशील अभिव्यक्तियों से परिपूर्ण है? तो बामन का सही जवाब हो जाएगा A number option Sumitranandan Pant. बामन का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कवि प्रेमघन के अनुसार भारत में आज कौन सी वस्तु दिखाई नहीं देती है? तो तिरपन का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, भारतीयता दिखाई नहीं देती है। तिरपन का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कवि गुरु नानक के अनुसार इस दुनिया में राम नाम कीर्तन के बिना क्या व्यर्थ है? तो चौवन का सही जवाब हो जाएगा राम नाम कीर्तन के बिना जन्म और जीवन दोनों व्यर्थ है। तो चौवन का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रियदर्शी शीर्षक नाटक किसकी रचना है? तो पचपन का सही जवाब हो जाएगा सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय की रचना है। पचपन का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन, जनता की रोके राह समय पे ताव कहाँ, वह जिधर चाहती काल उधर ही मुड़ता है। प्रस्तुत पंक्तियां किस कविता से उद्धृत है? तो छप्पन का सही जवाब हो जाएगा, यह पंक्ति जो है यह जनतंत्र का जन्म कविता से लिया गया है। छप्पन का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए संतावन नंबर क्वेश्चन, कुंवर नारायण का जन्म कब हुआ था? तो संतावन का सही जवाब हो जाएगा कुंवर नारायण का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। संतावन का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन, हमारी नींद कविता में किसका जीवन क्रम पूरा हुआ? तो अंठावन का सही जवाब हो जाएगा मक्खी का जीवन क्रम पूरा हुआ। अंठावन का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन, सुमित्रानंदन पंत का अंतिम काव्य कौन सा है? तो उनसठ का सही जवाब हो जाएगा लोकायतन। ध्यान रखिएगा लोकायतन, उनसठ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए साठ नंबर क्वेश्चन, मानव का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बना करके सोख गया, यह पंक्ति किस कविता से उद्धृत है? तो हिरोशिमा से उद्धृत है। साठ का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद इकसठ नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो इकसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो पुरुष कविता रचता है उसके लिए एक शब्द कौन है? तो जो कविता रचता है उसे कवि कहते हैं। तो इकसठ का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन, एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो एक आंख से देखना मतलब प्रतिकूल कार्य तो नहीं होगा, कमर न कसर न छोड़ना, एक आंख से देखना यानी कि कसर न छोड़ना, यही सही जवाब हो जाएगा। बासठ का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तिरसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि या रा ला ओबा क्या है? तो तिरसठ का सही जवाब हो जाएगा या रा ला ओबा अंतस्थ व्यंजन है। तिरसठ का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद चौंसठ नंबर है कि यशोधरा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यशः जोड़ धरा हो जाएगा। तो चौंसठ का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पैंसठ नंबर क्वेश्चन, हरि शब्द कौन संज्ञा है? तो पैंसठ का सही जवाब हो जाएगा कि हरि व्यक्तिवाचक संज्ञा है। पैंसठ का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए छियासठ नंबर क्वेश्चन, रात को पहरा देने वाला आज घर चला गया, यह किस पदबंध का उदाहरण है? तो छियासठ का सही जवाब हो जाएगा संज्ञा पदबंध का उदाहरण है। छियासठ का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद सड़सठ नंबर क्वेश्चन, निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? सड़सठ नंबर क्वेश्चन, निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? तो सड़सठ का सही जवाब हो जाएगा राजा दशरथ की तीन रानियां थी, यह शुद्ध वाक्य है। सड़सठ का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन, सब धन किस विशेषण का उदाहरण है? तो अड़सठ का सही जवाब हो जाएगा सब धन परिमाण बोधक विशेषण का उदाहरण है। अड़सठ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, गोमल शब्द है, तो उनहत्तर का सही जवाब क्या हो जाएगा? उनहत्तर का सही जवाब हो जाएगा कि गोमल एक तत्सम शब्द है। उनहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन, सत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उपकार शब्द में कौन उपसर्ग है? तो सत्तर का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन उप उपसर्ग है। सत्तर का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? तो इकहत्तर का सही जवाब हो जाएगा शब्दांश दो प्रकार के होते हैं। इकहत्तर का ए नंबर ऑप्शन सही होगा।
बहत्तर नंबर क्वेश्चन, सर्प शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो बहत्तर का सही जवाब हो जाएगा सर्प शब्द में अप्रत्यय है। बहत्तर का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद तिहत्तर नंबर कह रहा है कि अपमान शब्द का विशेषण क्या होगा? तो तिहत्तर का सही जवाब हो जाएगा अपमानित हो जाएगा। अपमान का विशेषण अपमानित होगा। उसके बाद चौहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सभापति शब्द में कौन सा समास है? तो सभापति शब्द में ध्यान रखिएगा चौहत्तर का सही जवाब हो जाएगा तत्पुरुष समास है। चौहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, नाली में बहता हुआ पानी किस पदबंध का उदाहरण है? तो पचहत्तर का सही जवाब हो जाएगा विशेषण पदबंध। ध्यान रखिएगा पचहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो छात्र परिश्रम करेंगे उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी, रचना की दृष्टि से किस प्रकार का वाक्य है? तो छिहत्तर का सही जवाब हो जाएगा मिश्र वाक्य है। छिहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, आकाश शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो आकाश शब्द का पर्यायवाची नभ होता है। आकाश का पर्यायवाची नभ होता है। ध्यान रखिएगा सतहत्तर का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, अंधकार शब्द का विलोम क्या होगा? तो अंधकार का उल्टा प्रकाश होता है, तो अठहत्तर का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद उनासी है कि शिव का उपासक के लिए एक शब्द कौन सा है? तो शिव का उपासक उसे हम लोग क्या बोलते हैं? शैव बोलते हैं। तो उनासी का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो घी के दिए जलाना अस्सी का सही जवाब हो जाएगा अप्रत्याशित लाभ पर प्रसन्नता, यानी घी के दिए जलाना मतलब बहुत खुश होना। उसके बाद इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि सोना, यानी सोना जो धातु है जिसका आभूषण बनाया जाता है वह कौन लिंग है? तो इक्यासी का सही जवाब हो जाएगा सोना पुल्लिंग है। इक्यासी का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद बेरासी नंबर है कि घड़ी शब्द कौन संज्ञा है? तो बेरासी का सही जवाब हो जाएगा कि घड़ी शब्द जातिवाचक संज्ञा है, तो बेरासी का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद तिरासी नंबर क्वेश्चन, जेठ शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा तिरासी का सही जवाब हो जाएगा जेठ का स्त्रीलिंग जेठानी होता है। तिरासी का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चौरासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बखूबी शब्द में कौन समास है? तो चौरासी का सही जवाब हो जाएगा कि बखूबी शब्द में अव्ययी भाव समास है। ध्यान रखिएगा चौरासी का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद पचासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि रमेश आ रहा होगा, यह किस काल का उदाहरण है? तो पचासी का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन भविष्यत काल का उदाहरण है। उसके बाद छियासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मगम्मा को किससे विवाद था? तो छियासी का सही जवाब हो जाएगा कि मगम्मा को अपनी बहू से विवाद था। छियासी का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद सतासी नंबर क्वेश्चन है कि किस चिंता से लक्ष्मी को नींद नहीं आती थी? तो बाढ़ की चिंता से लक्ष्मी को नींद नहीं आती थी। सतासी का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद अट्ठासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सातकोड़ी होता का जन्म कब हुआ था? तो अट्ठासी का सही जवाब हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में सातकोड़ी होता का जन्म हुआ था।
उसके बाद उनासी नंबर क्वेश्चन है कि माँ के दोनों पुत्र पढ़ लिख कर कहाँ काम में लगे हुए थे? तो शहर में लगे हुए थे। नवासी का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए नब्बे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मंगू कितने वर्ष की है? तो नब्बे का सही जवाब हो जाएगा कि मंगू बारह वर्ष की है। नब्बे का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, मदुरै पांडी लोगों की दूसरी राजधानी है, यह कहाँ लिखा हुआ है? मदुरै पांडी लोगों की दूसरी राजधानी है, यह कहाँ लिखा हुआ है? तो इक्यानवे का सही जवाब हो जाएगा काल्डवेल के तुलनात्मक व्याकरण में। इक्यानवे का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए बानवे नंबर क्वेश्चन, बल्ली अमाल की लड़की का क्या नाम था? तो ध्यान रखिएगा बानवे का सही जवाब हो जाएगा कि बल्ली अमाल की लड़की का नाम पप्पाती था। बानवे का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद तिरानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बल्ली अमाल किस रंग की साइकिल रिक्शे पर सवार हुई? बल्ली अमाल किस रंग की साइकिल रिक्शे पर सवार हुई? तो तिरानवे का सही जवाब हो जाएगा पीले रंग की। तिरानवे का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। उसके बाद चौरानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सीता क्या देखकर रुआसी हो गई? तो चौरानवे का सही जवाब हो जाएगा कि सीता क्या देखकर रुआसी हुई थी? तो काला ओढ़ना देख करके रुआसी हुई थी। चौरानवे का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। पंचानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नारायण की पत्नी का क्या नाम था? तो पंचानवे का सही जवाब हो जाएगा भबरी। नारायण की पत्नी का नाम भबरी था। चलिए छियानवे नंबर क्वेश्चन, हेड नर्स का क्या नाम था? तो हेड नर्स का नाम क्या था? मिरांडा था। छियानवे का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए संतानवे नंबर क्वेश्चन, वेदना किसकी क्रूरता से कोच रही थी? उसका साक्षात्कार किसे जीवन में पहली बार हुआ? तो संतानवे का सही जवाब हो जाएगा कि पुत्र को। ध्यान रखिएगा संतानवे का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अंठानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ढहते विश्वास शीर्षक कहानी में स्कूल के दो कमरों में लगभग कितने सौ लोग खचाखच भरे हुए थे? तो ध्यान रखिएगा दो सौ लोग। अंठानवे का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए निन्यानवे और सौ दो लास्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। श्रीनिवास किसके साहित्यकार हैं? तो निन्यानवे का सही जवाब हो जाएगा कन्नड़ के साहित्यकार है। निन्यानवे का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। और सबसे लास्ट क्वेश्चन सौ नंबर कह रहा है कि अच्युत किसका बेटा था? तो सौ का सही जवाब हो जाएगा अच्युत लक्ष्मी का बेटा था। तो सौ का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। तो कुल मिलाकर के हिंदी के मॉडल पेपर में सौ क्वेश्चन ही पूछा जाता है, जिसमें से पचास का जवाब आपको बताना होता है। तो हम आपको सौ में सौ क्वेश्चन का जवाब बता दिए। अगर इस तरह से आपके परीक्षा में पूछा जाता है तो सौ में पचास का सही जवाब आप लोग जरूर बताएंगे। तो चलिए जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए कि कितना गलत हुआ है और कितना सही हुआ है। और इसी तरह से आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहिए और बोर्ड मंत्रा वेबसाइट के साथ तो जरूर बने रहिए, क्योंकि बोर्ड मंत्रा वेबसाइट पर ही आपको पूरी तैयारी होगी। बोर्ड मंत्रा वेबसाइट पर आप लोग बेहतरीन क्लास कर सकेंगे, बेहतरीन रूप से ऑब्जेक्टिव का प्रैक्टिस कर सकेंगे, सब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर सकेंगे। इसलिए आप लोग अपने मोबाइल में बोर्ड मंत्रा इन जरूर सर्च कर लें। और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच अपने ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो आगे के सभी वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।